नमस्कार दोस्तों, जय नेपाल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार सभी चैनल आई। दोस्तों, नेपाल अपनी स्पिरिचुअल पावर के लिए दुनिया भर में जाना जाता है, इसलिए तो देखिए कि मार्वल ने अपने डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी के लिए प्लॉट के लिए नेपाल को ही चुना। मैं बात करूंगा आज से कुछ समय पहले दोस्तों, बॉक्सिंग लेजेंड माइक टाइसन ने नेपाल पर एक एसएनएल शो के दौरान, इंटरव्यू के दौरान एक बयान दिया था, एक बात करी थी। दोस्तों, उस समय इस वीडियो को ज़्यादातर नहीं देखा गया क्योंकि जो माइक टाइसन ने नेपाल पे कहा था, या तो कोई उसको ढंग से समझा नहीं सका या तो उस पर कोई प्रॉपर किसी ने वीडियो नहीं बना। आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आखिरकार माइक टाइसन ने उस इंटरव्यू के दौरान नेपाल के ऊपर क्या कहा था और आखिरकार ये नेपाल के लिए कितना इंपॉर्टेंट है कि दुनिया उसके बारे में क्या सोचती है, एक बॉक्सिंग लेजेंड नेपाल के बारे में क्या सोचता है। तो चलिए हमारे इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। पहले आप उस वीडियो को इंग्लिश में जो उन्होंने बोला है वो सुन लीजिए, उसके बाद उनके वीडियो होने के बाद मैं आपको अपनी भाषा हिंदी में दोस्तों डिटेल में बताऊंगा कि आखिरकार उनका मतलब क्या था बोलने का और नेपाल के लिए कितना इंपॉर्टेंट ये है।
You know, in Nepal they have um, they have this um, Nepal is pretty interesting. It's so out the way, so distant. But in Nepal they have monks and they have temples there, way in the mountains. And all of the monks have um a skull, a skeleton head. And all the skeleton heads are smiling, and that's just to allow them to know that this is the end of the game. We just we're a joke. And that's how I look at life, that I'm a joke. The baddest man on the planet. You believe that shit? <laughs> I'm a fucking joke.
So just that back to the death of that ego. Back to back to external.
Exactly.
Have you been out to Nepal?
Exactly.
Have you been to these places, or is it just, or do you just study them, or do you have you actually sat with these guys?
Well, uh, well, I've met a few people.
Like,
A lot of people write me from these people in Nepal. At a place called Tristan da Cunha. That's the furthest place on the planet, I believe.
do you want to go there?
It is really creepy. It's gonna be a couple of days on the boat. It's really interesting, but I
Would you Would you ever do it? You think?
दोस्तों, इस इंटरव्यू के दौरान नेपाल के बारे में जो माइक टाइसन ने बोला वो एक बहुत ही अच्छी चीज़ थी। बात करेंगे इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बोला कि नेपाल के बारे में क्या आप जानते हैं, नेपाल दुनिया में एक इंटरेस्टिंग प्लेस है। वहाँ दोस्तों उन्होंने ये कहा कि नेपाल में माउंटेन्स हैं, मॉन्क्स हैं और वहाँ बहुत से मंदिर बने हुए हैं जो कि एक स्पिरिचुअल पावर को दिखाते हैं। उन्होंने कहा कि जो मॉन्क्स होते हैं ना, उनके पास एक स्केलेटन हेड होता है और ये जो स्केलेटन हेड होता है ये हमेशा स्माइल करता रहता है। तो यहाँ दोस्तों ये देखने के बाद, ये सुनने के बाद दोस्तों ऐसी ये चीज़ समझ आती है कि माइक टाइसन ये कहना चाहते हैं कि उनको ये जीवन का सार समझ में आने लग गया, उनको ये सांसारिक माया है वो समझने आने लग गई, उनको ये समझ में आने लग गया कि वो, उन्होंने कहा कि मैं ये देख के इतना बदल गया कि मुझे मेरी लाइफ जोक लगने लग गई। यानी वो देखने के बाद कि यार ये लाइफ का एंड है, उसके बाद भी कुछ है, मतलब यहाँ लाइफ ख़त्म है, तो जितनी भी संसारिक मोह माया है वो तो एक सीमित समय तक है। तो ये देखने के बाद माइक टाइसन को लगा कि उनकी जीवन एक ज़िंदगी एक जोक है।
दोस्तों, शायद इसी के बाद माइक टाइसन को आप देख पा रहे होंगे, माइक टाइसन पहले बहुत अग्रेसिव हुआ करते थे, लेकिन वो अब उसके साथ उस इंसिडेंस के बाद काफ़ी काम हो गए और उनको चीज़ें अपनी ज़िंदगी में समझ में आने लगी कि उनको क्या इंपॉर्टेंट है और जितने भी ये मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं ये एक सीमित समय तक उनके पास रहेंगी और जो उनकी लाइफ में इंपॉर्टेंट है वो उनको उन्होंने शायद उस इंसिडेंस ने उसको उनको बताया। इंटरव्यू के दौरान जब इंटरव्यू जो ले रहे थे उन्होंने ये भी पूछा कि आपने ये सब चीज़ें जितनी भी हैं नेपाल जाकर देखी हैं या केवल किताबों में पढ़ी हैं? तो उन्होंने कहा कि नेपाल में मैंने कई लोगों से मिला भी हूँ और ऐसे कई लोगों ने जिन्हें लिखा है उनसे भी मैं इनके बारे में जाना है कि नेपाल में एक जगह है दोस्तों त्रिस्ता तिकोना। अब उन्होंने नाम प्रोनाउंसिएशन ढंग से नहीं किया और कहा कि ये एक farthest place of the planet है। वो उन्होंने कहा कि जब वो इंटरव्यू ने उनसे पूछा कि आप यहाँ जाने के इच्छुक हो, तो उन्होंने बोला हाँ, क्योंकि मैं यहाँ जाना चाहता हूँ और यहाँ मुझे ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी जो शायद मेरे जीवन को या मेरी चीज़ों को और अच्छा बेहतर बना सकें। दोस्तों, इस चंद मिनट के इंटरव्यू में इन्होंने बहुत सी ऐसी बातें की नेपाल के लिए जो कि शायद दोस्तों उसको कई लोगों को समझाना बड़ा मुश्किल, लेकिन मैं आपको समझाता हूँ। अगर इसको कंक्लूजन वे में देखें तो नेपाल एक स्पिरिचुअल पावर का देश है जो कि माइक टाइसन ने कहने का प्रयास किया था। इसके अलावा माइक टाइसन ने यह भी कहा कि नेपाल एक स्पिरिचुअल पावर से जुड़ा है जो कि शायद दुनिया में सबसे अनोखा और आपको ये बताता है कि आपकी जो लाइफ में आप जो मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे ऊपर भाग रहे हैं, जिसको आप लाइफ समझ रहे हैं, आखिरकार वो लाइफ है ही नहीं। नेपाल अगर आप जाते हैं तो आपको एक कामनेस का अनुभव होता है जो कि आपकी लाइफ को एक शांतिमय बनाता है और आपकी लाइफ को एक सही दिशा देता है। दोस्तों, माइक टाइसन का ये बयान नेपाल के लिए काफ़ी अच्छा है क्योंकि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि नेपाल को एक स्पिरिचुअल पावर के रूप में जाना जाता है, एक स्पिरिचुअल पावर एंटिटी कहा जाता है। और केवल माइक टाइसन नहीं, बहुत से ऐसे जो आप बात करेंगे हॉलीवुड स्टार हैं, यहाँ तक कि दोस्तों बॉलीवुड या फिर अलग-अलग जगह के लोग हैं, वो भी नेपाल को स्पिरिचुअल पावर से जुड़ा देश मानते हैं और कई साधु हैं वो भी इसको मानते हैं। इसके पहले मैंने दोस्तों सदगुरु ने नेपाल के ऊपर क्या कहा था वो वीडियो बनाया, तो उसमें भी दोस्तों सदगुरु ने नेपाल को एक लिविंग एंटिटी कहा था स्पिरिचुअल पावर से रिलेटेड। तो यहाँ दोस्तों माइक टाइसन ने जो कहा वो नेपाल के लिए एक अच्छी बात है और ये चीज़ें आपको समझना आवश्यक था कि एक बॉक्सिंग लेजेंड नेपाल के बारे में क्या सोचता है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर कोई ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो मिलता है जो कि शायद नेपाल के बारे में और एक्सप्लोर करेगा तो आपको जरूर दिखाऊंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए आपसे जय हिंद, जय नेपाल। सेफ रहे, सुरक्षित रहे, अपना ध्यान रखें।